नमस्कार गर्शुको दा नियूस इंडिया में चलिए देखते हैं उत्तरप्रदेश से जुड़ी हुई खास खबर उत्तरप्रदेश के गोंडा जनपत से एक खबर आ रही है तबरगंज तहसील के अंतरगत गाउं की प्रधान और गोंडा की नारी ग्यान इस्थली महाविध्याले की संस्थापिकार डॉक्टर क्रशना सिन्हा का निधन हो गया है लखनव के एक निजी अस्पताल में उनका निधन हुआ है और जैसे ही ये खबर आई सभी जगे शोक की लहर दोड़ गई डॉक्टर सिन्हा अपने पीछे अपना भरा पुरा परिवार छोड़ गई है पारिवारिक सुत्रों की माने तो कुछ समय से अस्वस्त चल रही थी लेकिन जब जादा तकलीफ बड़ी तो उन्हें लखनव के हॉस्पिटिल में भरती कराया गया था जहां उनका निधन हो गया है शव को लखनव से गोंडा लाकर नारी ग्यानिस्तली महाविद्याले में दर्शन के लिए रखा गया है और वहां लोगों की भीड लगी हुई है लोगों का तनाता लगा हुआ है आपको बता दे के इने एक विशेश पहचान मिली थी ये बेटियों की सुरक्षा के लिए नारीयों के आत्मसंमान के लिए हमेशा से काम करती आई है और अनेक बुद्धी जीवी गर्मान नागरिकों व्यपारी और शिक्षाविदों ने उनके निधन पर श्रद्धान जली दी है और इसे बड़ी शती बताया है विबेक श्रिवास्ता आभा सक्सेना रंजन आधी तमाम लोग वहां मौझूद थे और परिवार के साथ मौझूद रहें